हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel Neo World Tech. दोस्तों मेरा नाम है नवीन और आज का ये वीडियो काफी खास होने वाला है आप सभी कैंडिडेट्स के लिए, क्योंकि दोस्तों पोस्ट ऑफिस में आ चुकी है बम्पर वैकेंसी। जी हां दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पोस्ट ऑफिस नई भर्ती 2023 के बारे में, जिसका नई भर्ती का नया ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। दोस्तों अगर आपने अभी तक पोस्ट ऑफिस की इस भर्ती के लिए आवेदन नहीं किया है तो आज ही आवेदन कीजिएगा। आज इसकी आवेदन की अंतिम तिथि है, यानी कि लास्ट डेट है आज इसकी आवेदन की। तो अगर अभी तक आपने अप्लाई नहीं किया है तो वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा और अप्लाई करने से पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है ताकि आपका जो फॉर्म है वो रिजेक्ट ना हो। और दोस्तों यहां पर जो योग्यता है, मतलब जो क्वालिफिकेशन है, वो कम से कम 10वीं पास है। अगर आप दोस्तों 10th class pass हो चुके हैं तो पोस्ट ऑफिस की इस नई भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हैं, एलिजिबल हैं। वहीं दोस्तों ये जो भर्ती है ऑल इंडिया की जॉब है, इंडिया के किसी भी स्टेट एंड डिस्ट्रिक्ट में आप रहते हैं गाइस, आप सभी कैंडिडेट्स जो हैं अप्लाई कर सकते हैं। तो अप्लाई करने से पहले वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा, डिटेल्स में आपको जानकारी देंगे स्टेप बाय स्टेप। और आगे बढ़ने से पहले दोस्तों जल्दी से वीडियो को लाइक कर दें, क्योंकि आप सभी से शिकायत रहती है कि आप वीडियो देखते हैं बट लाइक नहीं करते, तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा। लाइक करने में कंजूसी मत कीजिएगा, दोस्तों में शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सो फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं आज की नई भर्ती के बारे में, जो कि पोस्ट ऑफिस की नई भर्ती है इस साल 2023 की। क्वालिफिकेशन में 10th पास कैंडिडेट्स के लिए भर्ती है। सैलरी उनतीस हजार तीन सौ रुपए पर मंथ मिल रही है। ऑल इंडिया की जॉब है। जी हां दोस्तों, आप इंडिया के किसी भी स्टेट एंड डिस्ट्रिक्ट में रहते हैं तो आप सभी कैंडिडेट्स जो हैं अप्लाई कर सकते हैं, मेल और फीमेल। और दोस्तों यहां पर आपकी कोई भी एग्जाम नहीं होने वाली है, जस्ट आपको अप्लाई करना है, सीधी भर्ती के माध्यम से आपको ये नौकरी मिलने वाली है। तो चलिए आपको डिटेल्स में जानकारी देते हैं सीधा ऑफिशियल वेबसाइट के माध्यम से। दोस्तों हमारी जो नंबर वन वेबसाइट है वो है tips viral buzz dot X Y Z. वहीं सेकंड नंबर की जो वेबसाइट है वो है neo world tech dot co dot in. तो आज ही हमारी इन ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएं, जानकारी लें और अप्लाई करें। तो जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं, ग्रामीण डाक सेवक जीडीएस की भर्ती के आवेदन अभी भी चल रहे हैं। आप में से कई लाखों बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक अप्लाई नहीं किए हैं, तो आज ही अप्लाई कीजिएगा। तो आवेदन शुरू हो चुके हैं, स्टेप बाय स्टेप आपको फॉर्म कैसे भरना है वो भी हम आपको बताएंगे। अगर आपने आपका अप्लाई कर दिया है, अगर आप फाइनली फॉर्म को सबमिट करना चाहते हैं तो वो भी आप काम कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, हम आ चुके हैं सीधा हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर और आज हम बात करेंगे इंडिया पोस्ट ऑफिस की जीडीएस की भर्ती के बारे में, यानी कि ग्रामीण डाक सेवक की भर्ती के बारे में। दोस्तों यहां पर जो वैकेंसी है 12,828 पोस्ट पर वैकेंसी है और बीपीएम, एबीपीएम और डाक सेवक की पोस्ट पर ही वैकेंसी निकाली गई है। ठीक है, और आवेदन आपसे ऑनलाइन मांगे जा रहे हैं। सैलरी आपको 12,000 से 29,300 रुपए पर मंथ मिल रही है। एज लिमिट जो है 18 से 40 साल रखी गई है और आयु सीमा में छूट भी है रिजर्व कैंडिडेट्स को। वहीं दोस्तों एप्लीकेशन फीस जो है जनरल ओबीसी के लिए 100 रुपए है, एससी एसटी पीडब्ल्यू के लिए फ्री है और पेमेंट सिर्फ आपको ऑनलाइन करना है। क्वालिफिकेशन में 10th क्लास पास कैंडिडेट्स के लिए भर्ती है। आवेदन जो है ऑनलाइन 22 मई से शुरू हो चुके हैं, जो कि 23 जून तक चलेंगे। ठीक है, ये रहा लिंक अप्लाई करने का नोटिफिकेशन के साथ। दोस्तों नोटिफिकेशन में आपको बता दें कि यहां पर फिर से आपको बता दें कि लास्ट डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है, जो कि आप देख सकते हैं 23 जून तक अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, और आप जो करेक्शन करना चाहते हैं ऑल ओवर इंडिया के बेसिस पे, वो आप जो है 24 जून से लेकर के 26 जून तक आप जो है करेक्शन कर सकते हैं। तो यहां पर करेक्शन के लिए विंडो जो है 24 जून से खुल रही है, तो आप करेक्शन भी कर पाएंगे अगर आपने कोई गलती कर दी है तो। अगर आप इन दो स्टेट से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए आवेदन शुरू हो चुके हैं। इस फॉर्म को भर के आज ही अप्लाई कीजिएगा, सबमिट कीजिएगा, ठीक है। कोई भी डाउट है तो कमेंट कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.